असलाम अलेकुम आज मैं आपके साथ शेर कर रही हूँ वनीला आइस्ट्रीम बनाने की रेसिपी जो की बहुती आसान रेसिपी है अगर आप पूछेंगे की आइस्ट्रीम सबसे आसान कौन सी होती है बनाना तो वो होती है वनीला आइस्ट्रीम बनाना क्योंकि ये बन जाती आप कोई सी भी whipping cream यूज़ कर सकते हैं बस उसमें चेक कर लिजेगा जो fat content है वो 30% या फिर उसे ज़ादा होना चाहिए आप यहाँ पर dairy या फिर non dairy कोई सी भी whipping cream कर सकते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर इसको वेप कर लेंगे इसको हमें जब तक वेप कर लेना है जब तक यह अपनी quantity की double नहीं हो जाती है और इसमें stiff fix नहीं बन जाती है high speed पर हमें इसको वेप करेंगे यहाँ पर जो मैं cream इस्तमाल कर रही हूँ यह एकदम ठंडी है एकदम चिल्ड है यहाँ पर हमें एकदम चिल्ड cream को ही whip करना है तब ही यह आसानी से whip होती है वरना फिर यह whip नहीं होती पतली ही रहती है और आप इसको whip करने के लिए hand beater या फिर hand whisk करका है इस्तमाल करियेगा mixer का इस्तमाल मत करियेगा क्योंकि mixer जो है चलाने पर गरम हो जाता है जिससे की हमारी cream भी गरम हो जाती है और पर यह पतली हो जाती है और विप नहीं हो पाती है तो यहां पर cream की quantity के डबल हो जाने तक और इसमें stiff fix बन जाने तक मैंने इसको whip कर लिया यह देखिए और हमारी cream जो है अच्छे से whip हो चुकी है तो अब हमें इसमें बाके के ingredients आड़ करने है तो अब मैं इसमें एक कप condensed milk आड़ कर रही हूँ यह मेरा homemade condensed milk है जिसकी recipe आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी मैं इसका link आपको description box में देदूँगी और इसी के साथ अब इसमें एक से एक टीजपून डालेंगे वनीला essence अगर आपका वनीला essence जादर strong है तो एक टीजपून डालेंगे वरना एक टीजपून डालेंगे और इन तीनों ही ingredients को अच्छे से मिला देंगे तो यहाँ पर हमारा mixer तयार है अब हमें एक mode ले लेंगे जिसमें की हमें ice cream को set करना है और जो हमने mixer तयार कर रहा है वो हमें इसमें transfer कर देंगे यहाँ पर मैंने एक airtight container का इस्तमाल कर रहा है जिससे की हमारी जो ice cream जमेगी इसमें crystal नहीं आएंगे क्योंकि हवा के contact में आने पर इसमें crystal आ जाते हैं तो कोशिश करिएगा कि एक airtight container लें और इसके उपर मैं यह butter paper लगा रही हूँ इसको मैं ice cream के उपर set कर दूँगी इससे भी हमारी ice cream में crystalization के chances बहुत कम हो जाते हैं तो कोशिश करिएगा कि आप उपर से एक butter paper या पर कोई cling sheet या पर plastic sheet लगा दें और अब हम इसको lock कर देंगे और कम से कम आट से 9 घंटे के लिए या पर overnight इसको हम deep freezer में या फिर freezer में रख देंगे तो यहाँ पर मैंने ice cream को overnight freezer में रख दिया था और अब ये बिलको set हो चुकी है तो अब मैं आपको इसको serve करके दिखाती हूँ यह देखिए एकदम perfect हमारी vanilla ice cream बनकर तयार है आप इसका texture देख सकते हैं कितना perfect है और एकदम creamy हमारी vanilla ice cream बनकर तयार हुई है तो आपने देख देखिए एकदम perfect vanilla ice cream बनकर तयार है आप इसको चाहें तो ऐसे ही serve कर लें या फिर मैं इसके ऊपर थोड़ा सा chocolate syrup गार्णिश कर रही हूँ जो की optional है और बस अब आप इसको serve कर सकते हैं और यहाँ पर मैं आपको इसका texture दिखाना चाहूँगी कितना अच्छा और कितना creamy हम एकदम perfect vanilla ice cream बनकर तयार हुई है यह देखिए आपको मेरी vanilla ice cream की recipe पसंद आई होगी आपने देखा है इसको बनाना कितना असान था इसके साथ जो मैंने condensed milk यूज़ कर रहे है आप उसी का इस्तमाल करेगा शुगर का इस्तमाल मत करेगा condensed milk की recipe का link मैं आपको description box में recipe अच्छी लगी है तो please like करेगा family और friends में share करेगा और मेरे channel को one time subscribe करना मत भूलेगा thank you